बिहार हिंदुस्तान का इतिहास है बिहार में कई ऐसी जगे हैं जहां से कई इतिहास जुड़े हैं और कई इतिहास दफन हैं बिहार का एक छोटा सा शहर राजगीर जो की नालंदा जिले में स्थित है कई मायनों में महत्वपूर्ण है आपको बता दें कि ये शहर प्राचीन समय में मगद की राजधानी हुआ करता था यहीं पर भगवान बुद्ध ने मगद के समराट बिम्बिसार को धर्मपदेश भी दिया था ये शहर भगवान बुद्ध से जुड़े समारकों के लिए भी विशेश रूप से जाना जाता है यही राजगीर में है सोन भंडार गुफा जिसके बारे में ऐसा कहा जाता है कि इसमें बेश कीमती खजाना छुपा है जिसे आज तक कोई नहीं ढून पाया है ये खजाना मौरे शासक बिम्बिसार का बताया जाता है हाला कि कुछ लोग इसे पूर्व मगद समराट जरासंद का भी खजाना बताते हैं ये वही जरासंद है जिसको भीम ने मौत के घाट उतार दिया था हाला कि इस बात के ज्यादा प्रमान है कि ये खजाना मगद समराट बिम्बिसार का ही है क्योंकि इस गुफा के पास उस जेल के अवशेश है जहां पर बिम्बिसार को उनके बेटे अजात शत्रू ने बंदी बना कर रखा था सोन भंडार गुफा में घुसते ही 10.4 मीटर लंबा 5.2 मीटर चौरा और 1.5 मीटर उचा एक अक्षाता है ये कमरा खजाने की रक्षा करने वाले सैनिकों के लिए था इसी कमरे की पिछली दिवार से खजाने तक पहुँचने का रास्ता जाता है इस रास्ते का प्रवेश दुवार पत्थर की एक बहुत बड़ी चटान नुमा दर्वाजे से बंद किया हुआ है वहीं से दर्वाजे को आज तक कोई नहीं खोल पाया है गुफा की एक दिवार पर शंक लिपी में कुछ लिखा है जो की आज तक पढ़ा नहीं जा सका कहा जाता है कि इसमें ही इस दर्वाजे को खोलने का तरीका लिखा है